Has Aamir Khan ever fired you? अभी तक कोई और official announcement नहीं की गई है लेकिन इंसाइस sources का कहना यही है कि दोनों एक दूसरे को काफी लंबे वक्त से date कर रहे थे दोनों ने फिल्म डंगल में भी काम किया था जहां फातिमा सनाश्येक ने उनकी ओन स्क्रीन बेटी का किरदार ने भाया था हालनकि फातिमा सनाश्येक को ही एक कारण बताया गया कि फातिमा सनाश्येक की वज़ा से ही आमिर खान और किरन राओ का तलाग हुआ है जिस पर फातिमा सनाश्येक ने रियाक्शन देते वे कहा था कि आमिर खान से उनका कोई खास लेना देना नहीं है आमिर खान सिर्फ अरस बयान नहीं दिया लेकिन अब जब उन्हें एक बाफ़र से मुंबई की सरकों पर स्पॉट किया गया तो फातिमा शनाश्चेक ने अपनी और आमे की रिष्टे को लेकर एक बड़ा खुलासा कर दिया है उन्हें आपको बता दें कि पेपराजी से बात करते हुए फातिमा सनाश्चेक ने बताया कि जब सोशल मीडिया पर आमेर और उनकी शादी के चट्रे खत्म हो जाएंगे तब ही वो ये बात का खुलासा करेंगी कि आखिर वो कब शादी करने वाली है क्योंकि सोशल मीडिया पर उनकी शादी लगभग हो जुकी है वल आपको बता दें कि फातिमा सनाश्चेक इस बात को बोलकर इतनी एक्साइटी नज़र आएं कि वो तालिया बज़ाती हुए और हस्ती हुए भी पेपराजी के सामने स्पॉट हो गई इस दोरान आक्रस फातिमा सनाश्चेक ग्री पर फातिमा सनाश्चेक ने कोई खास रियक्शन नहीं दिया और वहां से चली गई अगर बात करें तो आक्ट्रस फातिमा सनाश्चेक एक जल्दी ही बड़ी फल्म में नज़र आने वाली है जिहां उनका ये अपकमिंग प्रोजेक्ट विकी कॉशर के साथ होने वाला है ज जो पहली भी एक बार फिल्म में नज़र आ चुकी है फातिमा सनाश्चेक ने पेपराजी से अपनी इस फिल्म के बारे में बात करते हूँ ये भी बताया कि ये फल्म काफी बड़ी है और बड़ा प्रजेक्ट हैbury ये उनका क्रəदार इंदरागांधी का है इसलिए उन्हे जरम कर मेंट करनी है विल पहली बार आक्ट्रिस मीगना गूलजार के साथ काम कर रही है विल दोस्तों, आप हमें कॉमेंट करके जरूर बताएं कि आक्ट्रिस फातिमा सनाश्यक और आमिर खान की शुरदी को लेकर आपकी क्या राय है और साथ ही आपको क्या लगता है क्या वाकाई दोनों एक दूसरे को डेट कर रही है या पर नहीं अगर आपको हमारी विडियो पसंद आई हो तो आपसे लाइक कीजिए और शेर कीजिए साथी टेवी इंडस्ट्री और बॉलिवर इंडस्ट्री से जुड़ी ऐसी ही चट पटी और मसालेदार खबरे जवाने के रिए आप हमारे च्रेनल को सब्सक्राइब करना बलकुल ना भूले